बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल्लाहि करीम। Differential equation बुक से geometrical interpretation and application chapter से है। Geometrical meaning of differential equation, यानी Differential equation की geometrical मीनिंग क्या होती है, क्या मतलब होता है Differential equation का। तो सबसे पहले तो हमें एक first order and first degree का एक Differential equation जिस की फॉर्म ये है, इसे कंसीडर कर लेना चाहिए। माना कि वो है Differential equation है ये, जो कि x का फंक्शन होता है, y का फंक्शन होता है और उसमें dy over D x का फंक्शन होता है, क्योंकि यहाँ पर हमने बोला था कि first order and first degree का Differential equation, और इस Differential equation को हम इक्वेशन नंबर वन डाल देंगे। It uh, may be recalled that for a curve represented by Cartesian equation, tangent of its uh, direction at any point is dy over dx। यानी uh, इसका जो कर्व आएगा इस Differential equation का, और उस कर्व के किसी भी पॉइंट पर अगर हम निकालना चाहते हैं, टेंजेंट की स्लोप निकालना चाहते हैं, उसकी डायरेक्शन निकालना चाहते हैं, तो उस कर्व यानी y is equal to f x curve की जो टेंजेंट की स्लोप होती है, डायरेक्शन होती है, वो dy over D x से डिनोट होती है। ये हमने यहाँ पर बोला। अब यहाँ पर हम एक पॉइंट लेंगे अपना एक्स वाई कोऑर्डिनेट में, जिसके कोऑर्डिनेट को यानी पी वन हम एक पॉइंट ले रहे हैं यहाँ पर, इसके कोऑर्डिनेट को एक्स वन वाई वन ले लेते हैं, और इक्वेशन नंबर वन से जो वैल्यू हमको मिलेगी dy over D x की, उस वैल्यू को अगर हम इस पॉइंट पर निकालते हैं यानी पी वन पॉइंट पर, तो माना कि वो आती है एम वन के एम वन के इक्वल आती है। और फिर हम एक पॉइंट और भी लेंगे, तो इसको पहले हम शो करते हुए चलते हैं। यहाँ पर हम शो कर देते हैं, ये हमारा एक्स वाई प्लेन है, ये एक्स एक्सिस है और ये ओरिजिन और ये वाई एक्सिस है। जैसे कि अभी हमने बोला कि हमने एक पॉइंट पी वन लिया जिसके coordinate x one y one है, और उस पॉइंट पर हमने टेंजेंट की स्लोप फाइंड की, तो वो हमने मान ली कि एम टू के बराबर है। और इसके पास में एक दूसरा पॉइंट हमने ले लिया पी टू, और पी टू के जो कोऑर्डिनेट हैं, पी टू के जो कोऑर्डिनेट हैं उसको हमने मान लिया कि वो x two, x two, y two इस पी टू के कोऑर्डिनेट हैं। ये पॉइंट पी वन जो है, जैसे कि हमने दिखाया फिगर में, ये पी वन के करीब है, और इस तरीके से है कि अगर हम पी वन और पी टू को ज्वाइन करें तो इसकी जो स्लोप आए, इसकी जो ग्रेडियंट आए पी वन पी टू जो लाइन सेगमेंट है वो पी वन, पी टू की जो स्लोप होगी वो ग्रेडियंट एम वन है। तो आपको मालूम है कि एम क्या होता है। एम एक्चुअल में जो होता है वो अभी तो हमने बता दिया D by O D X होता है, लेकिन ये जैसे कि कोई भी लाइन हो, कर्व हो, उसका हम टेंजेंट लें और एक्स एक्सिस के साथ में उसका जो भी इंक्लिनेशन होता है वो उसका अगर टेन ले लेते हैं तो वो M D by O D X यानी एम को डिनोट करता है। तो इस लाइन की जो स्लोप है यानी वो यहाँ पर एम वन हमने ली है। तो और दूसरा पॉइंट जो पी टू लिया है उसके कोऑर्डिनेट बता दिए, और इस पी टू पॉइंट पर अगर हम निकालते हैं इस D by O D X की वैल्यू तो माना कि वो एम टू के बराबर आती है। तो हम इसके पास में एक दूसरा पॉइंट पी थ्री यहाँ पर कंसीडर कर लेते हैं, और पी थ्री भी इस तरीके से हम ले, ले टेक करेंगे, लेंगे कि अगर पी टू पी थ्री को आपस में ज्वाइन किया जाए तो इसकी जो स्लोप आए, ग्रेडियंट आए, वो एम टू एम टू के इक्वल आए। इसी तरीके से हम और आगे इसके पी थ्री के पास में भी एक पॉइंट और ले लेंगे जो कि पी फोर होगा। इसके भी कोऑर्डिनेट आप समझ सके होंगे कि जिस तरीके से पी थ्री के कोऑर्डिनेट थे एक्स थ्री और वाई थ्री, इसी तरीके से पी फोर के भी कोऑर्डिनेट एक्स फोर और वाई फोर कुछ अलग कोऑर्डिनेट होंगे इसके। और इसी तरीके से अगर हम पी थ्री को पी फोर पॉइंट से जब ज्वाइन करेंगे तो इसकी जो स्लोप होगी, सॉरी, इसकी जो स्लोप होगी वो स्लोप पी पी थ्री और पी फोर जो होगी वो एम थ्री के बराबर होगी। तो ऐसे ही हम और भी पॉइंट लेते चले जाएंगे और जैसे पी फाइव होगी तो पी फाइव और इसको ज्वाइन करते चले जाएंगे और ये कर्व आगे इस तरीके से बढ़ता चला जाएगा। अब यहाँ पर हम मान लेते हैं now let P one जो पी टू है ज्वाइन किया हमने और P two P three join किया, इसी तरीके से और आगे भी ये जो लेंथ है यानी लाइन सेगमेंट है जिसकी जो डिस्टेंस है ये बहुत कम हो, टेंस टू ज़ीरो हो, यानी ये वैल्यू हमने ली टेन टू ज़ीरो, ये बहुत कम है। And there their number number tend to tend to infinity means इनकी जो तादाद है, इनकी जो संख्या है वो इनफाइनाइट हो, यानी ये बहुत सारे ये ले लिए जाएं। और इसके साथ साथ हम ये अज्यूम करें कि जो ब्रोकन कर्व बनेगा in P one P two P three इन सब को ज्वाइन करने से tends to a curve C, उससे एक हमें कर्व मिलेगा, उस कर्व का नाम हम कैपिटल सी कर लेंगे। तो हम देखेंगे कि जो कोऑर्डिनेट Of every point on the curve and the direction of the tangent there at will satisfy the differential equation. तो हम देखेंगे इसका मतलब ये हुआ कि हम कर्व जो हमें मिलेगा इनको ज्वाइन करने पर अगर हम इस कंडीशन को अप्लाई कर देते हैं कि इनकी तादाद हम बहुत ज़्यादा ले लें और ये डिस्टेंस बहुत कम हो, तो उस कर्व जो हमें सी मिलेगा तो उस कर्व के जिस पॉइंट को लेंगे तो उस पॉइंट के में हमें यानी d y over d x की जो वैल्यू मिलेगी और जो पॉइंट के कोऑर्डिनेट होंगे, तो उसके जो कोऑर्डिनेट होंगे हर एक पॉइंट के और उससे डी जो डायरेक्शन उसकी होगी d y over d x, वो Differential equation को सेटिस्फाई करेगी। Similarly if we start with any point, यानी ये ज़रूरी नहीं कि हमने यहाँ पर से स्टार्ट किया है, बल्कि आप इस पॉइंट को कहीं और किसी और जगह पर स्टार्ट कर लें, यानी और दूसरा कोई पॉइंट ले लें, not on the curve already obtain we shall, यानी जो हमें पहले से जो कर्व मिला उस, उस कर्व को छोड़ के हम दूसरे किसी जगह से अगर हम आ, कोई पॉइंट ले लें और इसी तरीके से जैसे यहाँ पर हमने प्रोसीजर अपनाया था उसी प्रोसीजर को अपनाते हुए we shall obtain another curve, तो हमें दूसरा भी इसी तरीके से कर्व मिलेगा which also possesses the above property, जो, जो ऊपर की प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाई करेगा। यानी क्या, कोई भी पॉइंट लेंगे तो वहाँ पर इस पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट होंगे यानी एक्स वाई की वैल्यू और डी वाई और डी एक्स की वैल्यू, ये गिवन इक्वेशन यानी इक्वेशन नंबर वन जो लिया था उसको सेटिस्फाई करेगी। इस तरीके से हमारे कई कर्व हो जाएंगे जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। Hence through every point on the plane there will, there will pass a, a particular curve which possesses the above property. तो इसके कर्व के किसी भी पॉइंट से ये कहा जा रहा है कि इसे किसी भी पॉइंट से तो एक पर्टिकुलर कर्व जाएगा जो इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा, यानी Differential equation को सेटिस्फाई करेगा। ऐसे बहुत सारे कर्व यानी हर एक पॉइंट से जा सकते हैं। इस तरीके से हम कहेंगे। Furthermore we have seen that the solution of one, यानी जो Differential equation था उसका जो सोल्यूशन होगा वो क्या होगा, वो सोल्यूशन जो होगा वो एक्स वाई कॉमा सी बराबर ज़ीरो होगा। यहाँ पर जो सी लिया है वो एक आर्बिट्री कांस्टेंट है। This shows that the differential equation represent a family of curve. ये, ये शो करेगा कि जो Differential equation होता है वो एक फैमिली ऑफ कर्व को डिनोट करता है। हैंस the Differential equation, इसलिए जो हमारा Differential equation जो शुरू में लिया था यानी एफ जो इक्वेशन नंबर हमने वन से डिनोट किया था x comma y comma d y over d x is equal to zero, वो रिप्रेजेंट करता है ए फैमिली ऑफ कर्व्स और उसका हर एक जो मेंबर होता है, each member of which possesses the property That at any point uh, xy on it and the value of dy over dx and the coordinates xy satisfy the differential equation. जैसे कि अभी बात हो गई थी, जो कर्व हमें मिल रहा है यहाँ पर, उन कर्व के किसी भी पॉइंट को ले लिया जाए तो उसके उस पर जो पॉइंट के कोऑर्डिनेट होंगे और वहाँ पर d y over d x की जो वैल्यू होगी वो गिवन Differential equation 1 यानी इक्वेशन ऑफ 1 को सेटिस्फाई करेगी। The equation of each curve is a particular solution of the differential equation. और हमने जाना कि जो इक्वेशन होगा हर एक कर्व का, यानी इस कर्व का इक्वेशन, इस कर्व का इक्वेशन, ये पर्टिकुलर सोल्यूशन कराएगा Differential equation का। जैसे हम आर्बिट्रेरी कांस्टेंट को, यानी जब Differential equation के सॉल्यूशन में हम आर्बिट्रेरी कांस्टेंट को कुछ वैल्यू दे देते हैं, पर्टिकुलर वैल्यू दे देते हैं, तो उससे हमें पर्टिकुलर सॉल्यूशन मिलता है Differential equation का। तो हम कह सकते हैं कि ये कर्व है, उसमें भी हम पर्टिकुलर वैल्यू कांस्टेंट को दे के डिफरेंट कर्व मिल रहे हैं, तो हर एक कर्व जो है वो एक, एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन को डिनोट करता है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे थे कि अब जनरल सॉल्यूशन की अगर बात कर लेते हैं तो इसमें the equation of the system of such curves is a general solution of the differential equation and all the curves represent by the general solution taken together make a locus of differential equation. तो हमने क्या बोला, the equation of each curve is a particular solution, क्योंकि जो हर एक इक्वेशन होगा इस कर्व का वो एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन को डिनोट करेगा, और जो equation of system of such curve, और इस तरीके के जितने भी कर्व हैं उनका, उनका सिस्टम, सिस्टम का मतलब जो एक से ज़्यादा चीज़ों से मिलके बना हो, यानी जितने भी कर्व्स हैं, कर्व के इक्वेशंस हैं, उनको हम कलेक्टिवली अगर कहें, इकट्ठा एक साथ मिला के कहें, तो इसको हम लोग बोलते हैं जनरल सॉल्यूशन बोलते हैं। तो जनरल, जनरल सॉल्यूशन होगा। तो system of such curve is general solution of this differential equation and all the curves represented by the general solution taken together, और उन सबको अगर मिला दिया जाए तो उसको हम लोग बोलते हैं लोकस ऑफ Differential equation. यानी ये Differential equation के लोकस हैं, डिफरेंट जो कर्व यहाँ पर बनेंगे वो सब लोकस कहलाएंगे हमारे Differential equation के। अब हम, अ, बात करते हैं Differential equation of first order. अ, अभी तो हमने बात की थी जो Differential equation of first order था and फर्स्ट डिग्री था। अब हम यहाँ पर ऐसा बात करेंगे कि वो फर्स्ट ऑर्डर का तो है Differential equation, लेकिन इसकी डिग्री फर्स्ट नहीं है। अम, यानी हम ये कह सकते हैं कि वो d y over d x में, अ, वो क्वाड्रेटिक है, उसकी पावर 2 है, और And hence gives two value of d, इससे हमें मिलेंगी डी बाई डी एक्स की दो वैल्यू मिलेंगी हर एक पॉइंट पर, यानी जो भी कर्व मिलेगा उसमें कर्व के हर एक हर एक पॉइंट पर डी बाई डी एक्स की दो वैल्यू यहाँ से मिलेंगी। Hence two member of the family of curve represent two member of family, hence two member of the family of curve represent by it pass through every point, यानी उसके हर एक पॉइंट से दो मेंबर ऑफ फैमिली हमको मिलेंगी। तो इसका जो जनरल सॉल्यूशन होगा, तो जनरल सॉल्यूशन इस तरीके का जो Differential equation होगा जो कि फर्स्ट ऑर्डर का होगा लेकिन फर्स्ट डिग्री का नहीं होगा। तो ऐसे केस में हम उसका जो जनरल सॉल्यूशन देखेंगे एक्स वाई कॉमा सी उसी टाइप का होगा, लेकिन यहाँ पर जो सी होगा उसके बारे में बता देते हैं। Must therefore have two different value of c for each point. हर हर एक पॉइंट पर सी की जो वैल्यू होगी वो इस कर्व के लिए अलग होगी, इस कर्व के लिए ना सिर्फ मतलब हर एक पॉइंट पर सी की जो वैल्यू होगी वो अलग अलग यानी दो वैल्यू मिलेंगी। अगर ये हमने कहा कि ये सेकंड ऑर्डर का अगर है differential equation, and the general solution will involve the arbitrary constant c in the second degree, और जो इसका जनरल सॉल्यूशन होगा तो उस वो जो होगा सी में सेकंड डिग्री का होगा, यानी सी में उसकी पावर दो होंगी, तो इस तरीके का जनरल सॉल्यूशन में होगा। हालांकि ये फर्स्ट ऑर्डर का है तो वो Differential equation में सी तो आर्बिट्री कांस्टेंट एक ही होगा, लेकिन अगर ये क्वाड्रेटिक है तो इसकी भी हमें सी की भी जो वैल्यू मिलेगी वो दो मिलेंगी। तो इतनी ही हमें बात करनी थी। Thank you very much indeed for listening me.